अगर आपके पास सीएससी या फिर एमपी ऑनलाइन नहीं भी है, उसके बाद भी आप जो है समग्र आईडी को अपडेट कर सकते हैं समग्र आईडी के ऑफिशियल पोर्टल से। आधार कार्ड में जैसा नाम है वैसे ही हम समग्र आईडी में अपडेट करेंगे। आधार के हिसाब से डेट ऑफ बर्थ, नाम और जेंडर वगैरह सब कुछ अपडेट कर देंगे और साथ ही जो है मोबाइल नंबर और आधार नंबर भी साथ ही समग्र आईडी के साथ लिंक कर देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
समग्र आईडी को अपडेट करने के लिए आधार कार्ड के अनुसार यहाँ पर samagra ID portal, samagra portal आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद हम एंटर करेंगे। इसके बाद हमारे सामने जो फर्स्ट लिंक आ जाती है हमें इसी को जो है खोल लेना है। इसके बाद हमारे सामने देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके का समग्र पोर्टल, ऑफिशियल पोर्टल खुल के आ जाता है। समग्र प्रोफाइल अपडेट हमें वेरीफाई आधार e-kyc हमें इसी पर जो है क्लिक करना है। अब हम यहाँ पर जो उस मेंबर का डिटेल्स डालेंगे, मतलब उस मेंबर का सदस्य आईडी, समग्र में से सदस्य आईडी यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद री एंटर करेंगे। आपको यहाँ पर फैमिली आईडी नहीं डालना है। इसके बाद इस कैप्चर को यहाँ पर फिल करने के बाद सर्च के बटन पर क्लिक कर देना है। देन इसके बाद हमारे सामने देख सकते हैं mobile number is not registered, हमें इसे ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ पर हमारा हमें एक जो है मोबाइल नंबर डाल देना है। यहाँ पर कोई भी मोबाइल नंबर अभी आप डाल सकते हैं और जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर हमारे इसी मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। आप यहाँ पर ज़्यादातर जो है आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर ही डालें तो बहुत ही अच्छा है। इसके बाद यहाँ पर हमें कस्टमर की डिटेल्स देखने को मिल जाती है। उसके नाम पर अगर यहाँ पर कस्टमर का नाम, मेल, लिंक वगैरह देखने को मिलता है, उसके नाम पर ज़मीन है तो यहाँ पर जो है हाँ कर दीजिए और यहाँ पर ज़मीन की सारी डिटेल्स आप फिल कर दीजिए। अगर नहीं है तो नहीं के बटन पे आप क्लिक कर दीजिए। देन इसके बाद इस नीचे आएंगे और इस कैप्चर को जो यहाँ पर फिल कर दीजिए और आगे बढ़े के ऑप्शन पे आप जो है क्लिक कर दीजिए। देन इतना करने के बाद हमारे सामने कुछ नेक्स्ट इस तरीके का प्रोसेस आ जाता है। इसके सामने हमारे इसके बाद हम यहाँ पर जो है कस्टमर का आधार नंबर डालेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर दो माध्यम से उसे वेरीफाई ऑथेंटिकेट करेंगे, या तो ओटीपी के माध्यम से देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे, या फिर नीचे दिए गए फिंगरप्रिंट के माध्यम से। हम यहाँ पर आधार नंबर फिल करेंगे और ओटीपी का माध्यम सेलेक्ट करेंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी पे हम क्लिक कर देंगे। जो भी हमारे आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा। हम इसे जो है क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर जो भी नंबर लिंक है उसका फोर डिजिट दिख जाता है आपको और उस नंबर पर ओटीपी आता है। उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करने के बाद हम जो है सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे। तो हम ओटीपी को फटाफट से जो है एंटर कर लेते हैं क्योंकि हमारे सामने पास ओटीपी आ चुकी है और सर्च के बटन पर क्लिक कर देते हैं। देन सर्च के बटन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने यहाँ पर कस्टमर की सारी डिटेल्स जो है खुल के आ जाती हैं, जो कि अभी आधार कार्ड पे क्या नाम और डेट ऑफ बर्थ, जेंडर क्या है और समग्र आईडी पे क्या है, आप यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं। अगर आधार कार्ड के अनुसार आप सब कुछ परिवर्तित करना चाहते हैं अपने समग्र आईडी में तो आपको यहाँ पर जो है टिक कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पर मैं अपना नाम, जन्मतिथि, लिंग समग्र के आधार के अनुसार परिवर्तित करना चाहता हूं या चाहती हूं, यहां पर हमें जो है टिक कर देना है। देन इसके बाद यहां पर आप टिक कर सकते हैं अगर आपको हिंदी में भी नाम चाहिए तो।
या फिर आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं और सेंड लोकल बडी में आप क्लिक कर दीजिए। ये रिक्वेस्ट जो है आपके जनपद स्तर पर चली जाती है। अब वहाँ से कुछ ही दिनों में वेरीफाई कर दिया जाता है। अगर आप जो है शहर क्षेत्र, शहरी क्षेत्र से हैं तो ये आपको डॉक्यूमेंट भिजवाने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती। अगर किसी किसी ग्रामीण क्षेत्र में क्या होता है, कभी-कभी वेरीफाई नहीं करते हैं, तो आप अपनी समग्र आईडी की और आधार कार्ड की फोटोकॉपी अपने जनपद स्तर पर तक जनपद में पहुंचा सकते हैं, उसके बाद ही वेरीफाई कर देते हैं। और अपने रिक्वेस्ट को सर्च करने के लिए आप यहां पर सर्च रिक्वेस्ट पे आइए और यहां पर जो है आप इन कई माध्यम से आप कर सकते हैं। तो हम यहां पर समग्र आईडी के माध्यम से करते हैं। यहां पर हम अपने सदस्य आईडी को जो है दर्ज कर लेंगे और इस कैप्चर को यहाँ पर फिल करने के बाद गेट मेंबर डिटेल्स पर क्लिक कर दीजिए। और नीचे आप देख सकते हैं, नीचे स्क्रॉल करके हम देखेंगे यहाँ पर हमारे कस्टमर की डिटेल, यहाँ पर रिक्वेस्ट आईडी वगैरह आपको सब कुछ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपकी रिक्वेस्ट डल चुकी है जो कि आठ के आज के डेट का है। मैं आपको डेट भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको डेट भी देखने को मिल जाता है कि आपने कब अप्लाई किया था। तो आप इसी प्रकार से कर सकते हैं।